अस्सलाम वालेकुम। Calculus with analytic geometry chapter number one, exercise 1.3। अभी क्वेश्चन अब हमने करने हैं 22 से 26 तक। अब स्टेटमेंट क्या है इन क्वेश्चंस की? स्टेटमेंट है find the intervals on which the given functions are continuous. हमने वो इंटरवल बताने हैं जिन इंटरवल्स पर ये फंक्शन कंटिन्यूस हों। Also find the points where these are discontinuous, और वो पॉइंट्स बताने हैं अगर वो हैं जिन पॉइंट्स पर ये डिसकंटिन्यूस हैं। <clears throat> अब सबसे पहले देखिए कि ये डिसकंटिन्यूस किस पॉइंट पे हो सकते हैं। डिसकंटिन्यूस तब होते हैं जब एक हमारे पास आंसर ना आए, हमारे पास इन्फिनिटी आ जाए। अब देखें क्या यहाँ पे डिनोमिनेटर में कोई ऐसा ही नंबर लिखने से एक्स वेरिएबल की जगह कोई ऐसा नंबर लिखें कि ज़ीरो बन जाए, क्या ऐसा कोई नंबर है? जी ऐसा नंबर है। अगर हम x की जगह पे वन लिख दें तो वन माइनस वन ज़ीरो हो जाएगा, और अगर डिनोमिनेटर में ज़ीरो आ जाए तो वो पूरा का पूरा इन्फिनिटी बन जाता है, और इन्फिनिटी अनडिफाइंड होता है, इसका मतलब फंक्शन डिसकंटिन्यूस है। <clears throat> अगर वन के अलावा आप दुनिया का कोई नंबर लिखवा दें रियल नंबर, तो आपको एक इसका एक आंसर आएगा, वो डिफाइंड है। वन पे ये डिफाइंड नहीं है। वन यहाँ पे पुट करेंगे तो वन जब पुट करेंगे तो ज़ीरो बन जाएगा और वो इन्फिनिटी बन जाएगा। तो फिर हम क्या यहाँ पे लिखेंगे कि f of x is discontinuous at x is equal to one. अगर ये वन पे डिसकंटिन्यूस है तो ये कंटिन्यूस कहाँ पर होगा? यहाँ पे आप लिखेंगे f of x is continuous on, अब ये एक इंटरवल पे कॉन्टीन्यूस है, वो रियल नंबर तमाम के तमाम रियल नंबर जो होंगे उनके ऊपर ये कंटिन्यूस है, बट वन पे कंटिन्यूस नहीं है। तो वन के अलावा तमाम रियल नंबर्स पे ये कंटिन्यूस होगा। तो सिंपल इसका ये आंसर है। अब इसी तरह एक और क्वेश्चन दिया हुआ है, क्वेश्चन नंबर 23। अब इस क्वेश्चन में क्या कह रहा है? क्वेश्चन नंबर 23 में स्टेटमेंट है स्टेटमेंट है 23 क्वेश्चन की, f of x is equal to x over mod of x. अब ये कंटिन्यूस है कि नहीं? अब सबसे पहले आप मुझे बताएं कि क्या डिनोमिनेटर में कोई ऐसा नंबर लिखा जा सकता है कि ये पूरा का पूरा ज़ीरो बन जाए डिनोमिनेटर? जी लिखा जा सकता है। वो नंबर कौन सा है? ज़ीरो। मीन्स अगर डिनोमिनेटर में हमारे पास ज़ीरो आ जाए तो ऊपर भी ज़ीरो बन जाएगा। तो ये तो हमारे पास अनडिफाइंड फॉर्म है, अनडिटर्मिनेंट फॉर्म है ना, हम इसको सॉल्व नहीं कर सकते। इसको 1.3 के मेथड से फिर सॉल्व करेंगे। अब देखें, अब फंक्शन में ज़ीरो पुट नहीं कर सकते, ज़ीरो पे ये अनडिफाइंड होता है, तो हम यहाँ पे लिखेंगे f of x is discontinuous at x is equal to zero. और कंटिन्यूस इंटरवल कौन सा होगा? इज कॉन्टिन्यूस ऑन, तमाम रियल नंबर पे ये कंटिन्यूस होगा सिवाय ज़ीरो के। सिमिलरली एक और क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 24। अब इस क्वेश्चन में क्या कह रहा है? कह रहा है एक function f of x which is equal to sine x over x. अब हमने बताना है कि कंटिन्यूस किस पॉइंट्स पे, कौन से इंटरवल पे है और डिसकंटिन्यूस कौन से पॉइंट्स पे है। तो अगर तो डिनोमिनेटर में ज़ीरो लिख दिया जाए, हमें पता है ज़ीरो आ जाएगा तो ये सॉल्व नहीं होगा, ये डिसकंटिन्यूस है। तो सिंपल हम डायरेक्टली यहाँ पे लिख देते हैं f of x is discontinuous at x is equal to 0. So f of x is continuous on real line, real numbers, all real numbers except 0. 0 के अलावा तमाम रियल नंबर्स पे ये कंटिन्यूस होगा। अब आते हैं जी 25 क्वेश्चन पे। 25 क्वेश्चन की स्टेटमेंट है f of x is equal to tan x। अब जी, अब आप लोग बताएं कि ये कंटिन्यूस किन पॉइंट्स में है और डिसकंटिन्यूस किस पॉइंट्स में है। चलें, यहाँ पे तो डिनोमिनेटर है ही नहीं, अगर डिनोमिनेटर नहीं है तो क्या डिनोमिनेटर बनाया नहीं जा सकता? साइन है ना, sorry sine x over cos x, ये किसके बराबर होता है? टेन एक्स के। तो देखें आ गया ना डिनोमिनेटर में कोज। अब कोज के आगे एक्स है, एक्स की वो तमाम वैल्यूज़ जिसके लिए कोज हमारे पास ज़ीरो दे देगा। अब देखें एक्स की कौन कौन सी वैल्यू, अब कोज एंगल है, ज़ीरो कब आता है कोज पे? ज़ीरो डिग्री पे, ज़ीरो डिग्री पे आता है, कोज ज़ीरो वन होता है। नाइन्टी डिग्री पे, नाइन्टी डिग्री पे अगर आप नाइन्टी डिग्री पुट करें कोज नाइन्टी ज़ीरो होता है। टू सेवेंटी डिग्री पे three pi by two, two seventy degree means अगर मैं यहाँ पर आपको बताऊँ नाइन्टी पे अगर नाइन्टी एंगल बनता है तो कोज ज़ीरो देगा, टू सेवेंटी बनेगा तब भी कोज ज़ीरो देगा। अब टू सेवेंटी के बाद दोबारा अगर ये घूम के दोबारा एंगल यही बन जाता है थ्री सिक्सटी प्लस नाइन्टी मतलब फाइव पाई बाय टू, तब भी आंसर क्या आ जाएगा? ज़ीरो। और अगर ये यहाँ से अगेन आगे थोड़ा सा मूव करके दोबारा यहाँ पे आ जाता है टू सेवेंटी पे, तो अब ये क्या आ जाएगा? Seven pi by two. Means ये odd multiples of pi by two, odd multiples of pi by two, one three five seven, इस पे आंसर ज़ीरो देता है। तो क्या हम इसको पॉइंट्स डिसकंटिन्यूटी पॉइंट क्या लिखेंगे? हम यहाँ पे लिखेंगे f of x is discontinuous at, कौन से पॉइंट्स पे डिसकंटिन्यूट है? At x is equal to two n plus one. ये ओड लिखने का मेथड है, वन थ्री फाइव, जब भी ओड नंबर्स लिखते हैं तो टू एन प्लस वन लिख देते हैं, two n plus one pi by two. और ये एन क्या है? N belongs to, n belongs to integer, n जो है वो इंटीजर से बिलोंग करता है। तो ये आ गया हमारे पास डिसकंटिन्यूटी के पॉइंट्स। तो फिर कंटिन्यूटी के पॉइंट्स कौन से आएंगे, कौन से इंटरवल पे ये कंटिन्यूस होगा? तो इनके अलावा ये तमाम के तमाम पॉइंट्स पर कंटिन्यूस होगा। तो हम यहाँ पे लिखेंगे f of x is continuous, f of x is continuous at every other point of R, at every other, at every other point of R. ये हमारे पास हो गया 25 क्वेश्चन कंप्लीट। अब हम करते हैं क्वेश्चन नंबर 26। अब एक क्वेश्चन हमारे पास रह गया 26। क्वेश्चन नंबर 26 की स्टेटमेंट है f of x is equal to sin x if x is less than equal to five by four, sorry pi by four, and cos x if x is greater than pi by 4। अब हमने बताना है कि किस, कौन से पॉइंट्स पे ये कंटिन्यूस है और किस इंटरवल पे ये डिसकंटिन्यूस है। लें जी, अब एक बात आप लोग याद रखिएगा कि साइन और कोस ये तमाम के तमाम पॉइंट्स पर कंटिन्यूस होते हैं। साइन और कोस तमाम के तमाम पॉइंट्स पर कंटिन्यूस होते हैं। अगर साइन और कोस तमाम पॉइंट्स पर कंटिन्यूस होते हैं तो ये एक्स से पाई बाय फोर से लेस और पाई बाय फोर के इक्वल ये पॉइंट्स पर भी कंटिन्यूस होंगे। इसी तरह पाई बाय फोर से ग्रेटर जो वैल्यूज़ होंगी उन पर भी कंटिन्यूस होंगे, क्योंकि साइन और कोस का अगर ग्राफ ड्रा किया जाए तो वो ग्राफ हमें बताता है कि ये तमाम के तमाम पॉइंट्स पर कंटिन्यूस है। तो अगर ये तमाम पॉइंट्स पर कंटिन्यूस होता है तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे फिर इसका continuous on, continuous on all real numbers, ये तमाम के तमाम रियल नंबर्स पर कंटिन्यूस होंगे, ये डिसकंटिन्यूस किसी पॉइंट पर होते ही नहीं है। Thank you.